Greater Jammu में आप सभी लोगों का स्वागत है। जैसे कि आप लोग जानते हैं कि कुछ दिन पहले मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स की तरफ से एक ऑर्डर निकाल दिया गया था कि देश भर में कुछ ट्रेड्स को रिलैक्सेशन मिलेगी शायद खुलने की। उसी पे बात करने के लिए हमारे साथ आज यशपाल गुप्ता जी हैं, प्रेसिडेंट रिटेलर्स फेडरेशन की तरफ से। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है। सर, सबसे पहले आपसे पूछना चाहूँगा कि ऑर्डर निकला, ऑर्डर में कुछ क्लैरिटी नहीं थी तो शायद अमेंडमेंट्स की गई। उसके बाद जे एंड के यूटी की तरफ से एक ऑर्डर निकलता है कि उसमें बताया गया कि रूरल्स और अर्बन एरियाज़ में कौन कौन सी जो ट्रेड हैं वो ओपन होंगे और किन को परमिशन नहीं है। लेकिन अभी तक उसमें भी क्लैरिटी नहीं है। अभी फर्दर उसमें अमेंडमेंट होती है या नहीं, वो तो आने वाला वक्त ही बताएगा। उस पर मैं आपकी राय जानना चाहूँगा कि आपकी क्या राय है।
देखिए, यह मैं समझता हूँ कि इस इशू पर जो आज आप हमारी इसमें रिएक्शन लेना जा रहे हो, मैं समझता हूँ ये बहुत ही ज़रूरी था, क्योंकि पूरे जम्मू में, पूरे जम्मू प्रोविंस के अंदर एक बड़ा कन्फ्यूज़न सा दो दिन से चल रहा है। जब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की मिनिस्ट्री से ये निकला कि पूरे देश को ये कारोबार खोलने की इजाज़त दे रहे हैं, तो उसमें कहीं ये कंडीशन नहीं थी कि कब दे रहे हैं, क्यों दे रहे हैं, स्टेट गवर्नमेंट के पास ये पावरें हैं, उसके पास उसका जिक्र नहीं था। और अगले दिन लोगों ने दुकानें खोलनी शुरू कर दी और उसका असर ये हुआ कि लोगों को तकलीफ़ हुई, जो लोग आए उनको वापस जाना पड़ा, किन हालात में जाना पड़ा वो वो लोग जानते हैं। तो मैं समझता हूँ कि जो ऐसे हालात के अंदर जो ऑर्डर निकलते हैं वो बड़े क्लियर होने चाहिए, उसमें लोगों को पूरी जानकारी होनी चाहिए। तो क्लैरिटी की मैं समझता हूँ जिसकी वजह से हमारा ये लोगों को कन्फ्यूज़न हो रहा है और लोग आज भी कन्फ्यूज़ हैं कि हमारे पास हमारी स्टेट गवर्नमेंट ने हमारे लिए क्या किया है, यहाँ पर यूटी है। और एक बात तो मैं कहना चाहूँगा कि यहाँ पर जो एलजी साहब हैं वो बड़े इस बात के लिए पर्टिकुलर हैं कि हमारी स्टेट के अंदर कोई ऐसी दिक्कत ना हो, उसको कैसे रोका जाए, उसके लिए वो प्रिकॉशंस ले रहे हैं। उन्होंने यहाँ पर टीमें निकाली हैं, डीसी को पावरें दी हैं, डिव काम को पावरें दी हैं। मैं समझता हूँ वो एक, वो एक पहलू बहुत अच्छा है। लेकिन चूँकि यहाँ पर यहाँ तक खाने पीने का ताल्लुक है, असेंशियल कमोडिटीज़ का ताल्लुक है, वो ठीक है, वो लोगों को मिल रही हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर नहीं पहुँच सकती, जो लोग अफोर्ड नहीं कर सकते, सरकार वहाँ तक भी पहुँचा रही है, हमारे जो सोशल एक्टिविस्ट हैं वहाँ भी दे रहे हैं। लेकिन इसके अलावा भी कुछ चीज़ें ज़रूरियात की और भी हैं जो उसके साथ जुड़ी हैं। गर्मियों का मौसम है, बिजली के लिए प्रॉब्लम है, कोई किसी को पंखे की ज़रूरत है, तो मैं समझता हूँ ऐसे ही और भी बहुत सी चीज़ें हैं। और एक चीज़ का जिक्र करना ज़रा मैं समझता हूँ मुनासिब नहीं होगा, तो कोई चीज़ रह जाएगी तो किसी को दिक्कत हो जाएगी। इस बात के लिए मैं ये कहूँगा कि सरकार को इस पर बड़ा तेज़ी से ध्यान देने की ज़रूरत है और ये देखना पड़ेगा कि किन चीज़ों को हम लोगों को खोलने के लिए इजाज़त दें ताकि वो उनसे लोगों को तकलीफ़ ना हो। असली मकसद तो यही है कि आम पब्लिक को कम से कम तकलीफ़ हो और जो हमारा ये कोरोना वायरस का जो इस वक्त एपिसोड जो चल रहा है, जो एपिडेमिक चल रहा है, इस पर कैसे कंट्रोल किया जाए। तो मैं भी ये आपके इस चैनल के माध्यम से ये कहूँगा कि हर आदमी को अपनी ज़िम्मेदारी को निभाना होगा। हर आदमी को उस बात का ध्यान रखना पड़ेगा जिसके लिए इस चीज़ को रोका जा सकता है। लेकिन इसके साथ साथ मैं ये भी आह्वान करूँगा कि इस वक्त जो लोग कारोबार कर रहे हैं, जो असेंशियल कमोडिटी लोगों तक पहुंचा रहे हैं, उनकी एक सोशल और मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि उनकी तरफ से कोई ऐसी शिकायत नहीं मिलनी चाहिए कि वो लोगों को किसी के साथ ज़्यादती कर रहे हैं, चाहे वो कीमतों की बात हो, चाहे वो क्वालिटी की बात हो, चाहे वो सप्लाई की बात हो।
सर, आपने एक बहुत अच्छी बात कही कि जो एसेंशियल कमोडिटीज़ की हम बात करते हैं लोगों तक पहुंचाने की, तो वो बहुत ईमानदारी से प्राइस की भी बात की। अगर हम कंपेयर करें कि अ, मैंने हाल ही में दो तीन बार नरवाल मंडी में विज़िट किया हुआ है और नरवाल मंडी में जो प्राइजेस निकल रहे हैं वो चाहे वेजिटेबल्स के या फ्रूट्स के हैं, दस रुपये वाली चीज़ मार्केट में पच्चीस रुपये की जा रही है। तो कहीं ना कहीं ये एक ज़िम्मेदारी है, क्योंकि देखिए एसेंशियल कमोडिटीज़ तो हर तक किसी तक पहुंचानी है, इस टाइम पे किसी के पास सोर्स ऑफ इनकम नहीं है। तो आपको क्या लगता है कहीं ना कहीं ये नाइंसाफ़ी हो रही है जो जनरल पब्लिक के साथ?
ये आपने बड़ी बड़ी अहम बात कही है और इसमें सिर्फ इस इसमें मैंने पहले भी ये चीज़ें कई बार इसको इसके ऊपर जिक्र किया है कि जो लोग यहाँ पर सब्ज़ी और fruit को रिटेल में कंट्रोल कर रहे हैं वो एक ग्रुप की शक्ल में यहाँ पर है। मैं आपको बता दूँ आपकी जानकारी के लिए और लोगों की जानकारी के लिए, वो ग्रुप की शक्ल में है। ये काम करने वाले जो सौ सौ रेहड़ी हैं और जिन्हें सौ सौ दो दो सौ खोखे लगवाए हुए हैं शहरों के अंदर, ये त्रिकुटा नगर के अंदर, गांधीनगर के अंदर, ये लोगों को कंट्रोल करने वाले चंद लोग एक ग्रुप है। वो एक रेट देते हैं, उसी रेट पे सारे बेचते हैं। जो वेरिएशन है रेट की ज़्यादा उन लोगों की वजह से है। आप बिल्कुल ठीक फरमा रहे हो, बिल्कुल ठीक कह रहे हो, सब्जी और fruit का फ़र्क नरवाल मंडी से कई कई गुना ज़्यादा है अगर हम उनका कंपैरिजन करें तो वो है। उसके लिए ज़रूरत है उन लोगों को रोकने की, उन लोगों पर कंट्रोल करने की जो लोग यहाँ पर सारे इस काम को कंट्रोल कर रहे हैं।
सर देखिए, अगर बात हाइक की है तो एक जेन्युइन है, अगर एक रेहड़ी वाला बेचारा है या कोई शॉप वेजिटेबल या fruit शॉप वाला है, वो नरवाल मंडी जाता है, ऑब्वियसली उसको प्रॉफिट तो कमाना ही है, उसमें उसकी कैरेज भी है। हाँ, एक genuine ten fifteen percent margin लेके तो अगर वो पब्लिक तक पहुंचाएंगे तो शायद कहीं ना कहीं पब्लिक को उससे बहुत ज़्यादा राहत मिलेगी।
क्योंकि हर किसी का अपना अपना रोल है अपनी तरफ से इस कोविड नाइन्टीन को लड़ने के लिए। तो एसेंशियल कमोडिटीज़ लोगों तक पहुंचाना और एक जेन्युइन रेट में पहुंचाना, वो भी एक जिम्मेदारी है हर एक देशवासी की। बहुत बहुत धन्यवाद सर। तो ये थे Yashpal Gupta ji, president retailers federation Jammu. Greater Jammu से इसी तरह जुड़ते रहिए। इरफान चौधरी को दीजिए इजाज़त। धन्यवाद।